प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि आज से ठीक 45 साल पहले देश पर आपातकाल थोपा गया था उस समय भारत के लोकतंतर की आवशक्ता के लिए संगर्ष और यातनाय जेलने वालों को पीम मोदी ने नमन किया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि आज से ठीक 45 वर्ष पहले देश पर आपातकाल थोपा गया था उस समय भारत के लोकतंतर की रक्षा के लिए जिन लोगों ने संगर्ष किये यातनाय जेली उन सबको मेरा शत शत नमन उनका त्याग और बलिदान देश कभी नहीं भुला पाएगा जब देश में आपातकाल लगया गया तब उसका विरोध सिर्ब राजनेती के दाइरे तक सिमित नहीं रहा था जेल के सलाखों तक आंदोलन सिमट नहीं गया था जन जन के दिल में एक आक्रोश था खोये हुए लोक तंतर की एक तड़्प सी दिन राज जब समय पर खाना खाते हैं तब भूग क्या होती इसका पता नहीं होता है वैसे ही सामाने जीवन में लोक तंतर के अधिकारों के क्या मजा है वो तो तब पता जलता है जब कोई लोक तंतर के अधिकारों को छिन लेता है आपातकाल में देश के हर नागरी को लगने लगा था तो उसका कुछ छिन लिया गया है जिसका उसने जीवन में कभी उप्योग नहीं किया था वो भी अगर छिन गया है तो उसका एक दर्द उसके दिल में था और ये इसलिए नहीं था कि भारत के समिधान ने कुछ ववस्थाइं की हैं जिसके कारण लोकतंत्र पनपा है समाज ववस्था को चलाने के लिए समिधान के भी जरूरत होती है काईदे कानून नियमों की भी अवश्था होती है अधिकार और कर्तवे की भी बात होती है लेकिन भारत गर्व के साथ कह सकता है कि हमारे लिए कानून नियमों से परे लोकतंत्र हमारे समस्कार है लोकतंत्र हमारी संस्कृती है लोकतंत्र हमारी विरासत है और उस विरासत को लेकर के हम पले बड़े लोग हैं और इसलिए उसकी कमी देशवासी महसूस करते हैं और आपात काल में हमने अनुभव किया था और इसलिए देश अपने लिए नहीं एक पूरा चुनाव अपने हित के लिए नहीं लोग तंतर की रक्षा के लिए आहुत कर चुका था शायद दुनिया के किसी देश में वहां के जन जन ने लोग तंतर के लिए अपने बाकी हकों की अधिकारों की आवशक्ताओं की परवा न करते हुए सिर्फ लोग तंतर के लिए मद्दान किया हो ता ऐसा एक चुनाव इस देश ने सत्तर में देखा था आज के दिन पैटालीस साल पहले एक परिवार की सत्ता की भूप के कारण देश में आपातकाल लागो हुआ रातों रात देश को जेल में बदल दिया गया प्रेस नयायाले बोलनी की आज़ादी सब ही को कुचल दिया गया गया गरीबों और दलितों पर अत्याचार किये गए लागों लोगों के प्रियास की वज़े से आपातकाल हटा भारत में लोग तंत्रकी पुनह भाली हुई लेकिन कॉंग्रेस पार्टी में ये अनुपस्तित रहा एक परिवार का हित पार्टी के हितों और राश्ट्री हितों पर हावी था यह खेद जरक स्थती आज भी कॉंग्रेस में भली बूत है कॉंग्रेस पार्टी के अंदर आपातकाल की मान सिकता क्यों विद्यमान है जो नेता एक परिवार से तालुक नहीं रखते उन्हें बोलने क्यों नहीं दिया जाता कॉंग्रेस पार्टी के नेता निराश क्यों है अन्य था कॉंग्रेस पार्टी का लोगों से अलगाव बढ़ता जाएगा